खुश तो बहुत होंगे आज। जी हाँ, हम सभी के पास ये अपडेट मिल चुका है हम सभी को कि JEE Main का सिलेबस जो है वो रिड्यूस हो चुका है। लेकिन इस न्यूज को हमें बहुत ध्यान से पढ़ना है। यहाँ हम JEE Mains की बात कर रहे हैं, it is not about the JEE Advance। तो हम सभी का जो ड्रीम है, हम सभी का जो गोल है वो है जेईई एडवांस एग्जाम को क्लियर करने का। जो सिलेबस यहाँ पर रिड्यूस हुआ है वो सिर्फ जेईई मेन के लिए है। तो ये खुशखबरी नहीं है, ये गलत फहमी है बच्चों की। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि चैप्टर्स जो है हमारे वो कम हो गए हैं, तो चैप्टर कम सिर्फ JEE Mains एग्जाम में आपकी हेल्प करने वाले हैं। अगर हम बात करें स्पेसिफिकली केमिस्ट्री के चैप्टर्स की, तो यहाँ पर एक झलक हम आपको दिखा देते हैं कौन-कौन से चैप्टर्स हैं जिनको यहाँ पर हटाया गया है। तो आप देख सकते हैं मेटलर्जी है, solid state, polymer, surface chemistry है, हाइड्रोजन चैप्टर है, chemistry in everyday life, mathematical reasoning यहाँ पर आप देख सकते हैं, साथ ही में ट्रिग्नो इक्वेशंस है, communication system, Carnot engine and its efficient, then we have Doppler effect in sound, earth magnetic field and magnetic element, potentiometer, resolving power of microscope and astronomical telescope. ये सभी topics जो हैं वो रिमूव हो चुके हैं। इसकी डिटेल्ड पीडीएफ आपको मिल जाएगी। बाकी सभी सब्जेक्ट्स में मैथ्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, कहाँ कहाँ क्या क्या topics आपके रिड्यूस हुए हैं। लेकिन ये बात हमें अपने दिमाग में रखनी है कि सिर्फ JEE Mains की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जेईई एडवांस के लिए अगर हमें पूरा पढ़ना है तो अपने एफर्ट्स में अभी से कमी नहीं आनी चाहिए। सारे चैप्टर्स को कवर करें। हाँ, पहला हमारा टारगेट क्योंकि जेईई मेन है तो बाकी जो topics हैं जो एडवांस और मेंस कॉमनली दोनों में आने वाले हैं उन पे हमें ज्यादा से ज्यादा फोकस करना है, ठीक है। कंसंट्रेशन के साथ आप पढ़ाई करें और जितने भी आपके topics हैं, कोई डाउट्स हैं आपको, वो आप यहाँ पूछ सकते हैं। Learn N Prep आपके साथ है इस चीज के अंदर, आपका एग्जाम क्लियर करवाने के लिए जो भी रिमेनिंग, अ, रिक्वायरमेंट्स आपकी रहेंगी वो सारी यहाँ पर पूरी की जाएंगी। तो रिड्यूस सिलेबस क्या-क्या हुआ है उसकी पीडीएफ आपको मिलने वाली है Learn N Prep के टेलीग्राम चैनल से। तो अभी जाके ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम चैनल और वहां से आप उस पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हैं। मोटिवेटेड रहें और जरूर आपका जो एग्जाम है वो क्लियर होगा। तो अब होगी असली तैयारी। All the best everyone.